लगाई गई है। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री Danish Azad अंसारी भी आज वहां पर पहुंच रहे हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। मदरसों में इस तरीके का एक खास कार्यक्रम जो है आयोजित किया जा रहा है, किस तरीके का संदेश?
देखिए, UTTAR PRADESH की हमारी योगी सरकार, प्रधानमंत्री मोदी जी के लीडरशिप में हमेशा हमने मुस्लिम समाज के नौजवानों को सशक्त और शिक्षित बनाने की दिशा में काम किया है। निश्चित तौर पे देश के पूर्व राष्ट्रपति, महान वैज्ञानिक, Bharat Ratna doctor A P J Abdul Kalam का जीवन हम सब के लिए एक बहुत प्रेरणा का स्रोत है। आज उनके नौवीं पुण्यतिथि के मौके पे UTTAR PRADESH के हर मदरसे में कलाम साहब की याद में साइंस एग्जीबिशन लगेगा और मकसद ये है कि हमारे जो मुस्लिम समाज के नौजवान हैं, ये शिक्षित होके, तालीम लेके, समाज के मुख्य धारा से जुड़ के विकास की तरफ आगे बढ़ें, सार्थक दिशा में, सही दिशा में आगे बढ़ें, समाज के नवनिर्माण में अपनी भूमिका निभाएं, राष्ट्र के उत्थान में अपनी भूमिका निभाएं।
दिल्ली में नीति आयोग की बड़ी बैठक हो रही है, माना जा रहा है बजट पर भी चर्चा हो सकती है, तमाम मुद्दों पर भी चर्चा हो सकती है। दोनों डिप्टी सीएम, सीएम योगी वहां पर मौजूद हैं। विपक्ष Congress जो है वो इस नीति आयोग की बैठक से भी किनारा कर रही है। आप किस तरीके से देखते हैं इस बैठक को? लगता है कि जो कुछ खींचतान चल रही है उसको भी दूर करने का प्रयास किया जाएगा?
देखिए, सबसे पहले तो कहीं कोई खींचतान नहीं है और दूसरी बात, नीति आयोग की बैठक प्रदेश के और देश के विकास के लिए बहुत ज़रूरी होती है। आने वाले समय की रूपरेखा इन बैठकों में तय की जाती है। निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में UTTAR PRADESH ईमानदारी से जो हमने प्रदेश की जनता को यहाँ से यहाँ के विकास का वादा किया था उस पर हम खरे उतरेंगे और प्रदेश, UTTAR PRADESH को सशक्त और क्षमतावान बनाने की दिशा में हम ईमानदारी से काम कर रहे हैं।
विपक्ष लगातार आरोप लगा रहा है कि जो लखनऊ की लड़ाई है वो दिल्ली तक पहुंच गई। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य योगी की बैठक में शामिल नहीं हो रहे, ब्रजेश पाठक भी शामिल नहीं हो रहे हैं। आपको लगता है कि सब कुछ ठीक चल रहा है?
ये सब ठीक है, विपक्ष के पास कोई एजेंडा नहीं है। विपक्ष केवल और केवल जनता को गुमराह करने के एजेंडे के साथ राजनीति करता है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री Danish Azad अंसारी हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट पंकज निगम के साथ संदीप खेर, BHARat SAMACHar.